पूरे देश में कोरोना ने अपने पैर पसारना फिर से एक बार शुरू कर दिया है बहें महराश्ट में कोरोना के सबसे ज़्यादा केसिस आ रहे हैं देखिए यह खास्ट रपोर्ट आज जब महराश्ट में कोरोना की दूसरी लहर चल रही है कुरूना की वज़े से लॉक्टाउन महराष्ट के हर शहर में लगाय जा रहा है ऐसी में आम जंदा के पास पहले ही अपनी जिवी का चलाने में बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ा है ऐसी में नागपुर कामिठी की सिटी हॉस्पिटल के बाहर सैक्रों की तदात में मरीजों ने सिटी हॉस्पिटल पर यह आरूप लगाया है कि कुरूना की लाश के नाम पर सिटी हॉस्पिटल आम जंदा को लोग रहा है और शे दिन के दा हमने कुछ बात करे तो पेमिन जमा कराऊं बोले पेमिन जमा करा यह रहा है नाके पास एड़ दीन पहले हम ने हमारे पेशन को पुछा आराम पूछ नहीं लगा क्या जैसे का वस रिस चमल आए तो अज भी कंडिसन में है अभी बात करने गए तो और उसके बाजुत अभी हमको क्या मुलते हैं अपका पेशन्ट मेवा लेके जाओ अगर मेवा मुझे पेशन्ट लेके जाना था तो मैं यहां क्यों लाता था मैं मेडिकल घुमा मेवा घुमा लता मंगेश कर होस्पिटल गया मेरी मौसी है क्या नाम आपके मौसी सपिया हुसेन उनके उमर हैंगी 52 साल एक भी बिल नहीं ना ओरिजनल भी ले ना इसी जिराप से विल की अच्छा आपके मैं मम्मी के ऊपर जो ट्रीटमेंट कर रहे थे वो डॉक्टर का क्या नामाग कर लो डॉक्तर तो मुझे एक भी न जिस दिन से हमने लाए है वहाँ पर शिरिफ अंदर रखे है और वहाँ पर सब मास्ट पर दिखते था हमको कोई नहीं वालूं कौन डॉक्टर है कून क्या है मैं संजे मेश्रम पिली नदी रहता हूँ और सेटी ऑस्पिटल में मेरे मामा जी को भरती किया है गुलाब दोन समय भरती कीया था उनको 14 का कविट था एसा रिपोर्ट मैं थी तो मैंने सारी रिपोर्ट उनको डॉक्तर को बता है दो-धार थीक है जी बोले तुम्हारी पुले दो-तिन दीन मैं ठीक हो जाएगी तो उनों को आडव तिन में ठीक हिया उनका कम से कम एक लाग थीतल reур? ब प्रप्रदिया यह उन्हों को यह को एक लाग नेव जार 920 रुवे की चिपिद्टी डिया है इसमें से मैंने 90,000 रुब भर चुके इसमें से हमने और बाकी एकने भरने हैं यह हमको यह सब दिया जा रहा है और हमने बोला बहुत बें दो तो बोलते पहले पैसे ला दो उसके बाद में बील देंगे ऐसा एसा यह लोग कह रहे हैं शीटी ऑस्पिटल जो है यह बकवास होस्पिटल है मुझे ऐसा लगता है और मैंने क्यूंकि हम भी मैं बहुत सारे होस्पिटलों में जाता हूँ जो ऑक्सिजन ग्यास का सप्लाइए का काम करता मैं मैंने के बहुत सारे जितने भी होस्पिटल में है अच्छा होस्पिटल मैंने आस्तलक ने देगा कि ऐसा कोई विल ऐसे कागज में लिख कर दे या उनसे बोलो तो उल्टी सीधी बात करें और पेशेंट को हमेशा एक धमकाने डराने वाली बात करते कि हम तुमारे रहे थे फिर रहे थे लेकिन आज मेरा पेशेंट जो है वह एक्दम बिस्तर पकड़ लिया है और और विल भी इतना तीन लाग के करीब करीब निकाला है तो मैं नीज चैनल से और प्रशाशन से गुजारिश करूंगा कि यह जो सेटी होस्पिटल है इसके उपर में एक्श प्रव में यहाँ पे कि जित्वी बिल्स आ रहा है यह आ रहा है साड़ी चीजे पूरी न्यूस के सामने है तो मेरा मोलना हित्ता ही है कि जो गवर्मेंट के जिया रहे अभी जो निकले है तो उसकी हिसाफ से यह लोग ले क्यों नहीं रहे है बस इसका एक जवाब चाहिए पूरा मामना क्या है यह हम आपको बताते है कामठी इस्दिद सिटी हॉस्पिटल के उपर जनता द्वारा यह आरूप लगाया चा रहा है सिटी हॉस्पिटल सभी मरीजों के परिजन से सरकार की तै अनुसार के हिसाब से ज़्यादा पैसे ले रहा है और इसका विल के रूप में कच्चा विल दे रहा है किस किसी को तो छोटी छोटी पर्ची पर रकम लिख कर दे रहा है कि इतना जमा करो और अगर किसी भी मरेश के परिजन ने पैसे देने से मना किया तो उसके मरेश को होष्पिटल द्वारा बाहर कर दिया जा रहा है यह पुरे मामने की जानकारी लेने पत्रकारों ने सिटी हॉस्पिटल की डॉक्टरों से मिलकर उनका वक्ष जानना चाहा तब सिटी हॉस्पिटल के किसी ने भी पत्रकारों से बात करने पर टाल मडोल करते हुए गुमाया गया और आखिरकार किसी भी पत्रकार से काम ठीके सिटी होस्पीटल का कोई भी डॉक्टर या कोई भी करमिशारी नहीं मिला इस बार से यही लगता है कि ये सिटी होस्पीटल को सकार के कानून जंदा की जान की कोई परवा नहीं है सिटी होस्पिटल की यह लूट और लापरवाही तब सामने आई जब पत्रकार ने खुद सामने आकर बताया कि सिटी होस्पिटल ने पत्रकार की मा के इलाज के समय भी ऐसा ही किया मैं डायरेक नाम बता रहा हूँ वह आया उजह देखा बोले यार एक लाख रुपे भर दो मम्मी को आईसीव में डाल देंगे ऐसा होगे वैसा तो मैंने सोच पैसे तो इतना नहीं है मैं कुछ पैसा तीस हजार जबा करता कलोर पैसे लगातर मम्मी को लेके गया और को देख दो कि मेरी मम्मी से घुझता डाया गया कि जिससरी बात उन्हें मंुझे मैने टिच्चिछ लिया मम्मी को मैंने ऑगता मेटिकल और यह बिल देखे आप और यह किसी प्रकार इस परकार का बिल प्रिंटेट नहीं है किस तरह का दिया गए और इसका पैसा दिकेश घैरा एक तीन गाती हजार का थ। हिसलों फट्रषल रुप हूँ यह अस्काश्व और विंगेश का सब्सु circulating नियुक्त अनतुम नियुसरी देश्बसी पैसो व्योदर खुत में में हैं नाका में यहां सीधे तोर पर है तो मैंने पहले दिन मुझे और यहां से अगर दवाई लेने गया तो साड़े साथ हजार की यहां पर 12.000 की दवाई सेम दवाए और वही अगर किसी और मेडिकल में जाओ तो वही दवाई सारे छे हजार की यहां पे लिए तो बारा जार और अगले दूसरे कोई मेडिकल में लो तो साथ हजा याने सीधे दर्पर चार-पांच हजार का यहां गल्ला है तक्तर तंजीम जो है मैं जब भी उनसे लोगों को मिली भगत होने के कारण यहां पर इस होस्पिटल का बड़े बेकव से यह धंदा चर रहा है तो यह धंदा कोन बंद करेंगा मानिया करेक्टर साब से निवेदा ने मानिया आरोगी वुबाक सिमन ने मानिया राजर टोपे साब से विड़नती है कि अगर ऐसा चलेगा तो कब तक ऐसे गरीब लोगों को लूटा जाएंगा मेरे जैसे पत्रकार जो कि मैं कई साल से पंद्रा साल से पत्रकारता कर रहा हूँ पत्रकारता काम कर रहा हूँ और मुझे 15 साल के आज मुझे ये मिला तोफा सीटी होस्पिटल तो ये तोफा तो बहुत अच्छा और मेरे जैसे गरीब लोगों को अगर लुटे तो फिर आप बटाईए कि आप मीडिया वाले हो कहां जाएंगे हम लोग भुखती वोगी इस पत्रकार ने इस्थाने पुलिस और तैस्दील दार को सीटी होस्पिटल के खलाब उचित कारवाई करने के लिए ग्यापन भी दिया आज जब सीटी होस्पिटल के सामने आम चंता का हुजूम जबा था तो मौके पर पुलिस भी पहुची और पुलिस ने शाज के बाद कारवाई करने की बात कही अब देखने ये होगा कि क्या पुलिस प्रिशासन या तहसीलदार सहब इस होस्पिटल पर कोई कारवाई करते हैं या नहीं क्या एस सीटी होस्पिटल की लूट और परवाही निरत्तर ऐसी ही चारी रहेगी क्या ये होस्पिटल अपनी मर्जी की करते हुए लोगों की जान और माल से खेलते रहेंगे आपको हम और भी ऐसी ही जानकारियों से आउगत कराते रहेंगे इसके लिए आप हमारे चैनल जी टाइम न्यूज को सब्सक्राइब और लाइक जरूर करें साथे आपको लगता है कि यह खवर ये जानकारी और भी लोगों तक पहुँचना चाहिए तो किर्फिया इस खवर को आगे से जरूर करें